ये है 2.5 inch HDD enclosure, जो कि आप देख सकते हैं पाई बॉक्स की तरफ से आता है। पाई बॉक्स के जो प्रोडक्ट होते हैं काफ़ी अच्छे होते हैं। मैंने कुछ और एक प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, जैसे कि मैंने इनका केबल यूज़ किया हुआ है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का आता है। तो देखते हैं ये वाला जो केस है वो कैसा है। वारंटी यहाँ पे दिख रहा है, एक्सटेंडेड वन ईयर वारंटी दिया हुआ है। वारंटी रजिस्टर करने का तरीका भी इसके अंदर है। ये इसी तरीके के पैकेजिंग में आता है, इसमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं रहता है, कोई एक्स्ट्रा बॉक्स नहीं है। तो इसको ओपन करते हैं, ये रहा, इसको साइड फेंकते हैं। यहाँ ऊपर देखेंगे सारी डिटेल मेंशन की गई है, बाकी जो है वो डिटेल हम अंदर देखेंगे। ये थैंक यू कार्ड भी है, तो आप इसको चाहें तो पढ़ सकते हैं, इसको साइड में रखते हैं। उसके बाद ये कुछ इस तरीके के बॉक्स में आता है। तो बेसिकली एक हार्ड ड्राइव केस है जो कि हार्ड केस है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है लेकिन स्टिल हार्ड केस है। जो मटेरियल है काफ़ी सॉफ्ट है ऊपर। जिपर की क्वालिटी भी यहाँ काफ़ी अच्छी दिख रही है, कोई इशू नहीं है। ये अननेसेसरी का लोगो जो बहुत ज़्यादा बड़ा दिया हुआ है, ये मुझे पसंद नहीं आया फिलहाल। इसको ओपन करते हैं। ओपन करने में आपको मिलता है ये cable, normal USB to type C cable है। इसमें ये वेलक्रो भी दिया गया है। केबल का जो लेंथ है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। जनरली बहुत छोटे केबल्स आते हैं जिनको यूज़ करने में दिक्कत होती है, लेकिन ये जो केबल है इसका लेंथ काफ़ी अच्छा है। साइड में रखते हैं इसको भी। यहाँ पे कुछ पैडिंग दी गई है, ये आई बिलीव काम आएगा जब हम हार्ड ड्राइव को अंदर लगाएंगे। इसको साइड में रखते हैं। यहाँ पे एक और बुकलेट दिया गया है, इसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ लगा दूंगा, आप इसको चाहें तो रीड कर सकते हैं। इसमें इंस्ट्रक्शन वगैरह बेसिकली दिया हुआ है कि इसको किस तरीके से हार्ड ड्राइव को लगाएंगे इसके अंदर, प्लस इसमें वारंटी को रजिस्टर कैसे करेंगे उसकी डिटेल दी गई है। उसके बाद मिलता है हमारा ये Enclosure, कुछ ज़्यादा इसमें फंस गया तो ये Enclosure रहा। उसके अलावा यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट दिया गया है जो कि हमारा मोबाइल स्टैंड। तो ये मोबाइल स्टैंड जो है प्लास्टिक का पूरी तरीके से बना हुआ है, काफ़ी चीप क्वालिटी का है, जो कि काफ़ी अच्छा है। अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं मोबाइल को रख करके। इस पे डिफरेंट पोजीशंस भी दिए गए हैं, जैसे कि आप इसको इस पोजीशन पे रखना चाहते हैं या फिर लास्ट पोजीशन पे, तो कुछ इस तरीके से रख सकते हैं। देखते हैं हमारा केस, इसको ओपन करते हैं तो यहाँ कुछ इस तरीके का बॉक्स दिखता है ये। इसके ऊपर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे टेक्सचर बना हुआ है जो कि आपका स्क्रैच रेजिस्टेंस कर सकते हैं, जिस पे स्क्रैच नहीं पड़ेगा। प्लस यहाँ पे इसको खोलने का तरीका भी दिया गया, स्टिकर दिया गया जिसको आप चाहें तो निकाल सकते हैं। इस साइड में आपका टाइप सी कनेक्टर दिया गया है और यहाँ पे एक छोटा सा होल है जो कि आपका एलईडी इंडिकेटर है। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। इसको ओपन करने के लिए सिंपली आपको इस तरीके से प्रेस पकड़ के इसको और नीचे की तरफ पुश करना होगा, तो आपका ये जो बॉक्स है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ कुछ इस तरीके से ये स्लाइड हो जाता है। स्लाइड होके ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप चाहें तो इसके अंदर हार्ड ड्राइव जो कि नॉर्मल HDD होते हैं वो लगा सकते हैं या फिर आप SSD लगा सकते हैं। तो ये दोनों सपोर्ट करता है। इसके अलावा मैं इसमें एक चीज़ और मेंशन करना चाहूँगा, जो इसकी ड्राइव सपोर्टिंग कैपेसिटी है वो सिक्स टी बी है। तो आप इसमें मैक्सिमम जो डिस्क लगा सकते हैं वो अप टू सिक्स टी बी हो सकती है। उससे ज़्यादा का डिस्क अगर आप इसको लगाएंगे तो ये सपोर्ट नहीं करेगा। अगर इसमें कलर ऑप्शंस की बात करें तो इसमें आपको पहला मिलता है ब्लैक, दूसरा आपका ब्लू है, तीसरा आपका ऑप्शन मिल जाता है रेड एंड चौथा ऑप्शन जो है वो व्हाइट है। तो आपके पास चार डिफरेंट कलर ऑप्शंस हैं इसमें। ये जो है पोर्ट USB 3.1 है, लेकिन ये बैकवर्ड कंपेटेबल है, तो इसमें अगर आप USB 3, 2 या 1.1 भी यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको स्पीड उसी के अकॉर्डिंग मिलेगी। हम स्पीड पे भी आएंगे, देखेंगे फाइल कॉपी करके इसकी स्पीड टेस्ट देखेंगे कि ये कैसा परफॉर्म करता है एक SSD के साथ और नॉर्मल हार्ड ड्राइव के साथ, दोनों के साथ इसका स्पीड कंपैरिजन देखेंगे। तो अगर आपको इसके अंदर डिस्क लगाना है, कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली इसको यहाँ से रखना, इस तरीके से स्लाइड करके लगा देना है। इसको रिमूव करने के लिए बैक साइड से थोड़ा सा इसको लिफ्ट करेंगे और इसको पुल कर लेंगे तो ये निकल जाएगा। सेम आप ऐसे ही दूसरी ड्राइव्स भी लगा सकते हैं। इसको लगाने के बाद इसको आप यहाँ इस तरीके से स्लाइड करके केस को बंद कर देंगे, आपको आवाज़ आएगी टक से, इसका मतलब ये लॉक हो गया है और ये पूरी तरीके से आपका बन गया। इसको लगाने के बाद हल्का सा जो इसके अंदर ड्राइव है वो लूज़ है, स्पेशली जो ये डिस्क है, जो ये नॉर्मल हार्ड ड्राइव है, ये लूज़ है थोड़ा सा। तो आई बिलीव इसको दिया गया इसके अंदर लगा करके इसको पैक करने के लिए, जिससे कि ये कहीं भी मूव ना करे। SSD लगाने के बाद ये ज़रा भी मूव नहीं कर रहा है, आई बिलीव हल्का है ये, थोड़ा इसका वेट होता है तो इसकी वजह से शायद पता चल रहा था कि ये इसके अंदर मूव कर रहा है, बट ये जो है ज़रा भी मूव नहीं कर रहा, तो इसके अंदर I don't think कि आपको ये लगाने की ज़रूरत है। तो चलिए अब बात करते हैं इसकी स्पीड की और देखते हैं कि जो इसकी स्पीड मिलती है वो कितनी हमें मिल रही है। तो मैंने यहाँ डिस्क को दो अलग तरीके से टेस्ट किया था। पहले मैंने नॉर्मल जो इसके साथ केबल आता है उसके साथ टेस्ट किया था, उसके बाद मैंने type C to type C cable लगा के भी ट्राई किया कि देखा कि स्पीड में कोई डिफरेंस आता है क्या, लेकिन मुझे ऐसा कोई स्पीड डिफरेंस नज़र नहीं आया। तो यहाँ कुछ इस तरीके से आपका जो स्पीड टेस्ट रिजल्ट दिख रहा है, जो ये पहला टेस्ट रिजल्ट देख रहे हैं, ये है नॉर्मल हार्ड ड्राइव का, जिसमें आप रीड एंड राइट स्पीड देख सकते हैं। 115 टू 117 एमबी मिल रहा है, रीड भी आपको 100 एमबी के अराउंड है, राइट स्पीड भी 117 एमबी के अराउंड मिल रहा है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये नॉर्मल हार्ड ड्राइव के साथ स्पीड है। उसके बाद इसको मैंने टाइप सी केबल के साथ भी ट्राई किया, तो टाइप सी के साथ भी आपका अप्रॉक्सीमेटली उतना ही आ रहा है, बल्कि स्पीड कम ही दिख रही है, 99 हो गई रीड स्पीड, राइट स्पीड 170 है। तो इसका मतलब है कि अगर आप केबल चेंज भी करते हैं तो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला स्पीड। उसके बाद मैंने इसमें SSD लगा करके ट्राई किया, SSD से आप स्पीड देख सकते हैं 460 एमबी मिली और राइट स्पीड भी आपको 436 एमबी मिली, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जैसा कि इनके साइट पे भी क्लेम करते हैं, ऑलमोस्ट यही स्पीड मिलती है। और ये जो है नॉर्मल जो इसके साथ केबल आता है यूएसबी केबल, उसके साथ इसकी स्पीड है। इसके अलावा मैंने इसको type C type C cable के साथ भी चेक किया, उसमें भी मुझे सेम रिजल्ट मिला। अब इनके जो साइट पे बात करें, जो साइट पे स्पीड क्लेम करते हैं, जो USB 3.1 की स्पीड क्लेम करते हैं, 479 एमबी जो रीड स्पीड बोलते हैं और 475 के अराउंड ये राइट स्पीड बोलते हैं, जो कि अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट आपको वही स्पीड मिल रही है, राइट में थोड़ा सा कम मिल रहा है, बट ऑलमोस्ट आपको स्पीड मिल रही है। ये तो रहा आपका स्पीड टेस्ट सॉफ्टवेयर के थ्रू जो हमने फाइंड आउट किया है। अब देखते हैं इसमें एक्चुअली में कोई फाइल रीड या राइट करते हैं तो उस वक्त हमको क्या स्पीड मिलती है। तो यहाँ पे देखेंगे मैंने एक दो जीबी का ऑलमोस्ट वीडियो फाइल लिया हुआ है, जिसका एक्चुअल साइज अगर आप देखेंगे तो 1.89 जीबी है। मैं इसको कॉपी करता हूँ अपने ड्राइव में। इस वक्त मैंने इसमें जो लगा रखा है वो SSD लगा रखा है। तो देखते हैं जो इसमें राइट स्पीड मिलती है वो क्या मिलती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको जो स्पीड मिल रही है 290 एमबी के प्लस ही मिल रही है, अराउंड 300 एमबीपीएस के मिल रही है। तो ये तो रही राइट स्पीड। चलिए टेस्ट करते हैं रीड स्पीड। अब इसी फाइल को वापस से हम अपने सिस्टम में कॉपी करते हैं और देखते हैं हमको रीड स्पीड कितनी मिलती है। तो यहाँ से मैंने फाइल ड्रैग की और ड्रैग करके मैंने अपने सिस्टम में ड्रॉप किया, तो आप देखेंगे जो स्पीड मिली वो वन Gbps से प्लस ही थी, one point one nine, one point two nine something speed आपको देखने को यहाँ मिली। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के इस बटन को दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटे के इस आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन एक्टिवेट करें। धन्यवाद।